हाय डियर फ्रेंड्स, मैं doctor Meenakshi Goyal, gynaecologist, ND hospital Hisar. आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक रहेगा कि पीरियड्स कम क्यों आते हैं। काफ़ी सारे पेशेंट्स ओपीडी में आते हैं और उनका ये सवाल रहता है, मैम मेरे पीरियड्स कम आ रहे हैं, कहीं कोई मुझे बीमारी तो नहीं है। और इसका एक सीधा सीधा जवाब देना काफ़ी मुश्किल है। पीरियड्स कम आना एक नॉर्मल बात भी हो सकती है और पीरियड्स कम आना कई सारी बीमारियों का संकेत भी हो सकता है। इसीलिए अगर आपके पीरियड्स कम आते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। मैंने इसमें 10 रीजंस बताए हैं जिसकी वजह से पीरियड्स कम आते हैं और इनके अलावा नॉर्मली कोई और दिक्कत नहीं होती कि जिस वजह से पीरियड्स कम आएंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि पीरियड्स का नॉर्मल फ्लो क्या होता है। पीरियड्स का जो नॉर्मल फ्लो होता है वो 1 से 2 दिन से लेके 5 से 7 दिन तक नॉर्मल माना जाता है। तो आपके पीरियड्स कम आ रहे हैं, अगर वो शुरू से ही कम आते हैं, किसी के 1 या 2 दिन ही पीरियड्स आते हैं शुरुआत से, तो उसे हम नॉर्मल मानते हैं। लेकिन अगर आपके पीरियड्स पहले अच्छे आ रहे थे, 5 से 7 दिन आ रहे थे या 3 से 4 दिन का फ्लो था और सडनली वो उसका जो अमाउंट है वो कम हो गया, ड्यूरेशन कम हो गया, तो वो एबनॉर्मल है। नॉर्मली जब आपकी प्रेगनेंसी होती है, डिलीवरी होती है, उसके बाद जो पीरियड्स होते हैं नॉर्मली वो कम आते हैं क्योंकि उस वक्त आप ब्रेस्ट फीड कर रहे होते हो। जब हम ब्रेस्ट फीड करते हैं तो कुछ ऐसे हार्मोन्स बनते हैं जिससे कि पीरियड्स कम आते हैं या फिर नहीं आते, जिसे लैक्टेशनल एमनोरिया कहा जाता है, जो कि एकदम नॉर्मल अवस्था है। इसके अलावा पीरियड्स कम होना किन बातों का संकेत देता है? सबसे पहले कुछ हार्मोनल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। बॉडी में सबसे कॉमन जो प्रॉब्लम होती है हार्मोन्स की होती है थायराइड की। थायराइड हार्मोन अगर हमारे शरीर में कम बन रहा है, वो कैसे पता चलता है? जब थायराइड टेस्ट कराते हैं जिसमें कि TSH, free T3, free T4 कराया जाता है। अगर TSH आपकी बॉडी में ज़्यादा बन रहा है, इसका मतलब आपकी बॉडी में थायराइड हार्मोन की कमी हो रही है। जो TSH hormone है वो ब्रेन से बनता है, वो एक्ट करता है थायराइड पे और थायराइड हार्मोन T3, T4 बनवाता है। तो अगर हमारी बॉडी में T3, T4 का लेवल कम हो रहा है तो TSH बढ़ जाता है, जिसे हम हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं। और उसका एक सिम्टम होता है कि पीरियड का आपका फ्लो कम हो जाता है और काफ़ी लोगों में ऐसा भी होता है कि पीरियड्स बंद हो जाते हैं या फिर 2-2 3-3 महीने में आते हैं। नेक्स्ट हार्मोन जो होता है वो होता है serum prolactin hormone. Serum prolactin hormone भी हमारे ब्रेन से बनता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से। नॉर्मली ये जो हार्मोन होता है प्रोलैक्टिन, वो मिल्क फॉर्मेशन करवाता है बॉडी में, लेकिन ये एक स्ट्रेस हार्मोन भी होता है। कई बार हम लोग बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस में होते हैं, घर में कोई प्रॉब्लम हो या फिर हमारे घर में फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम है या फिर किसी की तबीयत ख़राब है या फिर हमारी कई बार जगह प्लेस है, तो हम हमारी बॉडी एडजस्ट कर रही होती है एनवायरनमेंट से जो चेंज होते हैं, तो जिसकी वजह से प्रोलैक्टिन का हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है। और ये कई बार कुछ दवाइयाँ भी हम लोग खाते हैं, जैसे कि हम खाली पेट एसिडिटी की दवाइयाँ खाते हैं, या फिर हो सकता है हमारी एंटी डिप्रेशन की दवाइयाँ चल रही हो, एंटी स्ट्रेस की दवाइयाँ चल रही हो, एनजाइटी की दवाइयाँ चल रही हो, तो उनमें भी कुछ ऐसे सॉल्ट होते हैं जिससे प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ जाता है।
तो इस तरह के पेशेंट्स में पीरियड्स देखा गया है अक्सर लेट लेट आते हैं और कम आते हैं। कई बार कुछ पेशेंट्स गर्भ निरोधक यूज़ कर रहे होते हैं जो कि टैबलेट्स के फॉर्म में भी आती हैं, इंजेक्शंस के फॉर्म में भी आती हैं और अंदर जो इंट्रायूट्राइन डिवाइस होते हैं, हार्मोनल इंट्रायूट्राइन डिवाइस होते हैं, कुछ उसके फॉर्म में भी आते हैं। तो गर्भ निरोधक जो गोलियां होती हैं वो 21 दिन की गोलियां होती हैं, जिसे आप पीरियड्स में शुरू करते हो सेकेंड थर्ड डे और 21 दिन खाते हो, 7 दिन छोड़ते हो। लेकिन इनके जब आप ख़त्म करते हो और इनके बाद जो पीरियड्स आते हैं वो कई बार बहुत कम आते हैं। सेकेंड, कुछ लोग पेशेंट्स इंजेक्शंस लगाते हैं हर 3 महीने से, डीएमपीए के इंजेक्शंस होते हैं, इसमें प्रोजेस्ट्रॉन होता है, उसका भी यही काम होता है, वो प्रेगनेंसी नहीं लगने देता, प्लस वो अंदर यूट्रस के अंदर भी एंडोमेट्रियम की लेयर को बहुत ही थिन करता है, जिसकी वजह से पीरियड्स कम आते हैं। तो इससे भी आपकी बॉडी को कोई नुकसान नहीं है। एक और दवाई आती है सहेली, जिसे हफ्ते में 2 बार लिया जाता है, वो भी गर्भ निरोधक है, तो उसके लेने के बाद भी कई बार पीरियड्स कम आते हैं, उसमें भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एक और प्रॉब्लम होती है जो कि बहुत ही कॉमन है यंगस्टर्स में, कॉलेज गोइंग में, रिसेंटली मैरिड में, PCOD. जी हाँ, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़। इसमें हार्मोनल चेंजेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं हमारी बॉडी में, ईस्ट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, एंड्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि जो मेल हार्मोन्स है, टेस्टोस्टेरोन वगैरह है, वो बहुत ज़्यादा बनते हैं, जिसकी वजह से पीरियड्स कम आते हैं और लेट लेट आते हैं। और काफ़ी सारे पेशेंट्स में ऐसा भी देखा गया है कि पीरियड्स आते ही नहीं हैं। PCOD के लिए हम बहुत सारे टेस्ट करते हैं, जैसे कि डे सेकेंड थर्ड पे सीरम एलएच, सीरम एफएसएच हो गया, सीरम एक एएमएच भी किया जाता है, अल्ट्रासाउंड भी किया जाता है देखने के लिए कि आपको PCOD है या नहीं है। और उसके बाद आपको लाइफस्टाइल मेजर्स होते हैं, चेंजेस होते हैं, वो आपको अपनाए जाते हैं। नेक्स्ट, कुछ पेशेंट्स आते हैं जो की हिस्ट्री होती है कि उनके अबॉर्शंस हो रखे होते हैं और उनकी 2-3 बार डीएनसी हो रखी होती है। कई बार तो एक बार डीएनसी के बाद भी पीरियड्स कम आने लगते हैं। तो ये एक काफ़ी चिंता का विषय है, क्योंकि हो सकता है डीएनसी में क्या करते हैं कि जब आपके बच्चा लगता है, ख़राब होता है, तो उसको कुछ इंस्ट्रूमेंट्स की सहायता से निकाला जाता है। जब हम कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं तो उससे अंदर गर्भाशय में कुछ चीज़ें आपकी जो अंदर की एंडोमेट्रियम होती है उसको डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। एंडोमेट्रियम अगर डैमेज होती है तो उसमें जब वो हीलिंग होती है, वो अपने आप को जब रिपेयर करती है तो उसमें आपस में जाले बन जाते हैं, जिन जालों की वजह से कई बार पीरियड्स कम आते हैं या नहीं आते हैं। इसे हम एशरमैन कहते हैं। एशरमैन की वजह से आपको आगे फ्यूचर प्रेगनेंसीज लगने में दिक्कत होती है। तो अगर आपकी हिस्ट्री है डीएनसी की और आपके पीरियड्स कम आ रहे हैं तो आपका जो गायनेकोलॉजिस्ट है आपको वो सलाह देते हैं कि आप हिस्ट्रोस्कोपी कराओ। हिस्ट्रोस्कोपी एक दूरबीन की जांच होती है जिसे गर्भाशय में अंदर डाला जाता है और जो आपके जाले पड़ रहे हैं उनको काटा जाता है। उसके बाद आपको हार्मोनल ट्रीटमेंट पे रखा जाता है। तो ये गंभीर समस्या है। अगर आपकी हिस्ट्री है डीएनसी की, आपकी डीएनसीज हो रखी हैं काफ़ी और उसकी तुरंत बाद से आपको लग रहा है कि पीरियड्स कम हो गए हैं, तो आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाइए, परामर्श करिए। नेक्स्ट प्रॉब्लम होती है ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस इंडिया में काफ़ी कॉमन है। ये एक इन्फेक्शन है, हम सब जानते हैं, जिसे आम भाषा में टीबी बोलते हैं या क्षय की बीमारी बोलते हैं। ज़्यादातर लोग सोचते हैं ये फेफड़ों की होती है, लेकिन टीबी एक ऐसी बीमारी है जो बॉडी के किसी भी हिस्से की हो सकती है, दिमाग की, आँख की, नाक की, मुंह की, किसी भी ऑर्गन की टीबी हो सकती है। उसी तरीके से जो हमारे गर्भाशय होता है, अंडकोश होता है, ट्यूब्स होते हैं, वहाँ भी टीबी के बैक्टीरिया कई बार घुस जाते हैं और इन्फेक्शन करते हैं। और टीबी के जो बैक्टीरिया होते हैं वो धीरे धीरे बच्चेदानी को अंदर से डैमेज करते हैं। कई बार वो ट्यूब्स भी बंद हो जाती है उनकी वजह से। और ये इंडिया में बहुत ही कॉमन कॉज है इनफर्टिलिटी का, गर्भ ना धारण कर पाना। तो कई बार अगर पीरियड्स कम आ रहे हैं तो ये एक सिम्टम हो सकता है टीबी का। नेक्स्ट जो रीज़न होता है पीरियड्स कम आने का होता है प्रीमेच्योर मेनोपॉज। अभी काफ़ी कॉमन हो गया है प्रीमेच्योर मेनोपॉज। प्रीमेच्योर मेनोपॉज का मतलब होता है कि समय से पहले आपके पीरियड्स जा रहे हैं। जो एक नेचुरल मेनोपॉज का टाइम होता है वो होता है 47 ईयर से लेके 53 इयर्स तक एक नेचुरल एज होती है मेनोपॉज की। लेकिन अगर किसी के 35 की एज में मेनोपॉज हो रहा है उसे हम प्रीमेच्योर मेनोपॉज कहते हैं। मेनोपॉज होता कब है? हमारा जो अंडकोश होता है, अंडेदानी होती है, उसमें जन्म के वक्त 4 मिलियन एग्स होते हैं। धीरे धीरे ये एग्स कंज्यूम होते रहते हैं। जब ये एग्स खत्म हो जाते हैं उस वक्त मेनोपॉज हो जाता है। तो नॉर्मली ये 47 एज के बाद होता है, 40 के बाद भी इसे नॉर्मल ही माना जाता है। लेकिन अगर किसी का 40 से पहले ये एग्स ख़त्म हो रहे हैं, उसके अंदर हार्मोन्स नहीं बन रहे हैं, तो उसे प्रीमेच्योर मेनोपॉज कहा जाता है। तो अगर आपके पीरियड्स कम आ रहे हैं तो हो सकता है कि आपको प्रीमेच्योर मेनोपॉज हो रहा हो। तो उस कंडीशन में आपको हमें बाहर से हार्मोन्स देने पड़ते हैं ताकि आपके अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो। किसी को 40 से पहले प्रीमेच्योर मेनोपॉज हो रहा है तो उन कंडीशन में हम उनको हार्मोन रिप्लेसमेंट देते हैं, साथ में कैल्शियम भी देते हैं। तो अगर आपके पीरियड्स कम आ रहे हैं, बहुत ही कम आ रहे हैं, तो आपका एक टेस्ट किया जाता है जिसे कहते हैं सीरम एफएसएच। अगर सीरम एफएसएच लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, सपोज 40 से ऊपर बढ़ा हुआ है, तो अब हमें पता चलता है कि इस पेशेंट की अंडेदानियाँ काम नहीं कर रही और इसे प्रीमेच्योर मेनोपॉज हो रहा है। तो उन पेशेंट्स को फिर हम हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी देते हैं अगर उनकी एज 40 से कम है। कई बार ये हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी 40 के बाद भी दी जाती है अगर किसी पेशेंट को हार्मोन की कमी के सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे कि उनको हॉट फ्लशेस होते हैं, गर्मी लगना, पसीने होना, बेचैनी, घबराहट होना। तो अगर इस तरह के सिम्टम्स होते हैं तो उस कंडीशन में भी 40 के बाद भी हार्मोन थेरेपी दी जाती है। I hope आपको ये सारे रीज़न समझ आए हों कि किस वजह से पीरियड्स कम हो सकते हैं, और साथ साथ में मैंने ये भी बताया कि उसका क्या ट्रीटमेंट आपको लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Thank you दोस्तों।